दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जो की इस बंदे का पेज है और 4.6 मिलियन यहाँ पर पोलो रहो चुके हैं और यह बंदा है ना भाई दूसरे की पोस्ट को सेर करके पेशे कमा रहा है तो आप क्यों नहीं कमा सकते हैं आज के इस यूडियो के मादे मसी हम आपको क्लियर बतने वाला हूँ कि आपका पेज अगर मोनेटाइज नहीं है फिर भी आप अच्छी कासी अर्निंग कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे स्क्रोल डाउन करूंगा तो यहाँ पर देख सकते हैं यह बंदे इसने दूसरे की फोस्ट को यहाँ पर शेयर किया है और इसको पेशा मिल रहा है और केसे मिल रहा है वो भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर आप देख सकते हैं गुंचास मिनट पहले एक गंटे पहले फिर यहाँ पर इसने पोस्ट करी दो गंटे पहले यहाँ पर इसने दूसरे के वीडियो को शेर किया तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दो गंटे पहले फिर से इसने दूसरे के वीडियो को शेर किया और यहसे यहसे करके देख सकते हैं 22 गंटे पहले भी इन्होंने इस वीडियो को शेर किया और यहाँ पर देख सकते हैं प्रोलडाउन करके यहाँ पर पोटो भी इसने सेर किया और तेरा गटे पहले ये वीडियो भी इनो ने सेर किया और यूज भी आप देख सकते हैं सारा कुछ डिटेल्स में यहाँ पर देख सकते हैं तो दोस्तों इसका फोलोवर से ना 4.6 million followers हो चुके हैं और likes भी जो page पर है 4.7 million हो चुके हैं तो दोस्तों मैंने एक video बनाया था जो कि पिछला video था उस पर मैंने आपको दिखाया था कि आपको एक facebook page बनाना है ऐसा page बनाना है जो कि आपको वहाँ पर अपनी audience इकटा करना है आपको ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर audience इकटी करनी है हाला कि वह page आपका monetize हो या नहीं हो उस पर police issue भी आजाए तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं है लोग बोल रहे थे कि sir आपने views तो दिखा दिये बाकी share नहीं दिखा है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ यहाँ पर आपको देख सकते हैं नीचे scroll down करूंगा तो यहाँ पर आपको देख सकते हैं 5 share तो भाई इस बंदे ने share नहीं किया जैसे जैसे लोगों के पास video जाता है तो वहाँ पर लोग उस video को share करने लग जाते हैं और दोस्तों इतना sharing आ जाता है कि एक के एक एक अजार दो दो जार एक video पर लोग share कर देते हैं दीना आप आप यह आपर देख सकते हैं, और 2.1 के लोगों ने यहाँ पर share किया है, जब कि आप यह बहुत सकते हैं, कि इसने 2.1 K share कर सकता है या कोई बंदा, एक बंदा 2.1 K share नहीं कर सकता है दोस्तों जैसे जैसे लोगों के पास वीडियो जाता है तो लोगों को पसंद आता है तो वो इस वीडियो को शेर करने लग जाते हैं और शेर करकर के उस पर इतना शेर आ जाता है कि बहुत ही ज्यादा शेरिंग उस पर हो जाती है और वो वीडियो वाइरल भ पर आपको audience increase करनी है, बहुत सारी audience आपको increase करनी है, जिसके माधियम से आप earning कर सकते हैं, बिना page monetize के, दोस्तों आज मैं यहाँ पर screen recording के माधियम से आपको दिखाने वाला हूँ, मेरा खुद का page है, जो कि मैंने copy paste किया है, फिर भी वो monetize है, और अच्छी कासी audience वहाँ पर हो मैं click करता हूँ, और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि इसके followers से 1,30,000 followers हो चुके हैं, और बहुत ही जल्दी मैंने यह followers gain किया है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि इसकी reach भी अच्छी है, और सारा कुछ यहाँ पर बहुत ही अच्छा चल रहा है, तो जो कि कैसे करना, आगे मैं आपको बता दूँगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ads on deal पर मैं click करके दिखा देता हूँ, बिल्कुल save है, और यहाँ पर earning भी हो रही है, और दोस्तों यहाँ पर start पर click करता हूँ, start भी यहाँ पर monetize है, इसमें भी आपको कोई दिक्कत न भी earning वाला काम नहीं करें, इसलिए यहाँ पर earning बहुत ही कम है, तो इससे बहुत सेटिंग पर click करूँगा, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, initiative ads यहाँ पर own है, और live ads का जो criteria वो भी इस पहित पर complete नहीं हुआ है, तो अब चलते हैं, और आपको एक चीज़ दिखा देता ह यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत सारे वीडियोज हमने यहाँ पर upload कर रखें, reals video upload कर रखें, तो दोस्तों आप भी real upload कर सकते हैं, वो भी copy paste, यह हमारा कोई भी content हमारा नहीं है, सारा copy paste content है, इसके बाउजुदी यह page monetize भी है, दोस्तों अगर आपका page monetize नहीं होता है, त पेसे अच्छी कासी earning कर सकते हैं, जो कि आप initiative ad से पेसा नहीं कमा सकते हैं, उतना पेसा आप बिना initiative ad के भी अपने page से earning कर सकते हैं, अब मैं आपको एक चीज़ और दिखा जता हूँ, यहाँ पर post पर में click करता हूँ, दोस्तों यह initiative ad से कैसे monetize हैं, और आप अपने page को कैस से save रख सकते हैं, copy paste करने के बाद भी, तो मैं आपको scroll down करता हूँ, और यहाँ से नीचे scroll down करते जाता हूँ, देख सकते हैं, आप reels, reels, reels यहाँ पर, और reels के अलावा दोस्तों यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, जो यह program देख रहे हैं, आप live देख रहे हैं, तो दोस क्या करना है, original content साथ में upload करना है, जैसा कि original content आप upload करोगे, तो आपका page का monetization या police issue आपको नहीं आएगा, आपका page monetize भी रहेगा, दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में आपको यही बताया था, कि आपको अपने page को monetize नहीं रखना है, आपको audience इकटी करनी है, जिसके माद अभी दिखाया था, love diary के नाम से यह page है, और इस पर भी click करता हूँ, तो दोस्तों यह बंदा केसे पेसे कमा रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं, scroll down करूंगा, और यह दूसरी की video share करके पेसे कमा रहा है, केसे कमा रहा है, जैसा कि इस बंदे ने इन से contact किया, कि हमारे page के video क आपको अपने page पर share करना है, हम आपको उसके बदले amount देंगे, तो दोस्तों यहाँ पर कहीं लोग है na, trend पर group लेते हैं, उसकी बजाए कहीं लोग क्या करते हैं, page पर अपना video share कराते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह बंदा only दूसरी की video share करता है, उस जाएगा, वो कोई इनके page पर दिक्कत नहीं है, क्योंकि दोस्तों यह sharing से इतना पेशा कमाते हैं, जो कि instrument की जरुरत बिलकुल नहीं पड़ती है, तो भाई हम कोई चीज आपको बताते हैं, बिलकुल experiment के साथ बताते हैं, आप इना उल्टे सवाल करने लग जाते हैं, तो आपको जो doubt होता न, वो clear करने के लिए आपको एक सही comment करना चाहिए, सही way में आपको comment करना चाहिए, तब जाके आपकी जो next problem होती है न, वो हम अगले वीडियो के अंदर suit out करते हैं, बिलकुल आपका clear करने की causes करते हैं, तो दोस्तों मेरे दो चीजे आपको यहाँ पर दि अगर आपका page monetize नहीं होता है, आपका page खराब हो जाता है, उस पर काफी सारी audience हो जाती है, तो आपको बहुत सारे benefit है, आप दूसरे की वीडियो को वहाँ पे share करके पेसे कमा सकते हैं, जैसा कि आपका audience पेसे जादा हो जाता है, तब आपसे कहीं लोग contact करते हैं, आप वह आपे deal कर सकते हैं, यैसे भी आप पेसे कमा सकते हैं, और दूसरी बात जैसा कि आप new page बना सकते हैं, उस वीडियो को आप अपने पुराने page पर जिस पर audience जादा है, उस पर share करके उसको grow करवा सकते हैं, उसको recommendation में send कर सकते हैं, और वहाँ से अच्छी कासी earning भी आप initiative के द रखा है, और दोस्तों वहाँ पर मैं अभी भी कोई post नहीं कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप लोगों की post वहाँ पर करूँ, उसके क्या क्या condition है, वो मैं आपको आने वाली videos के अंदर बताऊंगा, और अगर दोस्तों आपका ज्यादा से ज्यादा comment रहा है, तो दोस् उनको कैसे पहचाना जाएगा, उनकी videos को कैसे share किया जाएगा, सब कुछ आरे वाली videos के अंदर में बताऊंगा, और आप ज़्यादा से ज़्यादा comment करेंगे, तब ही वो video बनाने वाला हूँ, और आप सभी का लोगों का है ना, वहाँ पर video share करने वाला हूँ, mk player page दो आपका video direct share करने वाला हूँ, और अपने आप से उसको share करेंगे, तो दोस्तों आपका video 100% चलेगा, तो दोस्तों आप भी कर सकते हैं, खुद भी आप अपना एक page create कर सकते हैं, और एक बड़ा audience वाला page बना सकते हैं, साथ इसाथ आपको थोड़ा सा मेनत वहाँ पर लगेग क्योंकि दोस्तों उससे आपको page grow कर सकते हैं, कहीं सारे pages को monetize कर सकते हैं, कहीं सारे pages से earning कर सकते हैं, दोस्तों page जरूरत बनाना, दोस्तों अच्छी setting के साथ अगर आपको page बनाना नहीं आपना तो उसका link भी मैं आपको description दह दूँगा, वहाँ से उस वीडियो को जरूरत से चेक आउट कीजिएगा और आप पेज बनाना सीख जाओगे तो भाई पेस्बुक पर पेसे कमाने के बहुत सारे जरिये हैं और आप अलगले तरहीगों से पेसा कमा सकते हैं तो दोस्तों आसा करता हूँ कि यह जानकारी आपको बहुत ही अच्छी अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा ताकि ऐसी इंफोर्मेटिव जानकारी में आपको देता रहूँ चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में नए टोपिक के साथ नए वीडियो के साथ तब ते के लिए जैहिंग जैवारत